अंधा क्या मांगे दो आंखें और एक भूखा क्या मांगे एक Chicken Sandwich. सो, आज की स्टोरी है अबाउट Chicken Sandwich की। जब भी आपकी वालदा आपसे ये पूछें कि बेटा क्या खाना है तो झटपट बोल दें और बिल्कुल हेजिटेट ना करें कि मम्मा जी ये खाना है। तो मेरा डिनर करने को बिल्कुल मूड नहीं था और दिल हो रहा था Chicken Sandwich का। सो I said कि मम्मा जी Chicken Sandwich. तो उसके बाद क्या हुआ कि झटपट हो गया ये तैयार। अब इसको तैयार करने का तरीका मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। चिकन के आपने क्या करना है, चिकन आपने निकाल लेना है फ्रीज़र से या फ्रिज में जिसमें आप रखते हो। हम लोग फ्रीज़र में रखते हैं, फ्रीज़र से चिकन को निकाल लें और उसको थोड़ा जो है ना वो सेटल डाउन होने दें। जब वो सेटल डाउन हो जाए तो आप उसको मैरिनेट करें। मैरिनेशन आपकी अपनी मर्ज़ी की होती है। मैं पसंद करती हूँ बहुत स्पाइसी मैरिनेशन और इस स्पाइसी मैरिनेशन के लिए मैं पसंद करती हूँ नमक, लाल मिर्च, चिली फ्लेक्स, लहसुन पेस्ट और अदरक पेस्ट ऑप्शनल, अगर आप डालना चाहें तो खा लें, मैं नहीं डालती हूँ, मैं लहसुन पेस्ट यूज़ करती हूँ। और इसके अलावा जाता है जी green chilli paste. Green chilli घर में बना के आप उसकी पेस्ट बना सकते हो, मैंने उसकी रेसिपी भी शेयर की हुई, अगर आप चाहें तो मेरे चैनल पे देख सकते हैं। ओके, और फिर इसके अलावा इसके अंदर जाती है सोया सॉस। बस सिर्फ ये इंग्रेडिएंट्स जाएंगे इसके अंदर। और इसकी मैरिनेशन मैंने की है कोई आधा घंटा। जब आधा घंटा मैरिनेशन हो जाए उसके बाद आपने इसको स्टीम करने के लिए रख देना है। साइड पे ये स्टीम होते रहेंगे और साइड पे जो है वो आपने ब्रेड के स्लाइसेस को करते जाना है। ब्रेड के स्लाइसेस मैं चाह रही थी इस तरह के टेक्सचर वाले, तो ये ग्रिल पैन निकाल लिया था। दोनों चूल्हों को हमने रखा हुआ है बिजी और जैसे जैसे ये होते जाएँ तो आप इसे पलट सकते हो, पलट लो, लेकिन साथ साथ आपने हमेशा ये चेक करते रहना है कि ये गल गए हैं या नहीं। ये देखें जी, हम इसको तोड़ के चेक करें, अगर ये थोड़े से भी हार्ड है it means कि ये मुकम्मल तौर पे नहीं सॉफ्ट हुए हैं। ठीक हो गया। सो आपने ये तब तक करना है जब तक ये मुकम्मल तौर पे सॉफ्ट हो जाएँ। और साथ ही साथ आपने ध्यान रखना है ब्रेड का, जो कि थोड़ी सी गफलत की वजह से लाल ज़्यादा हो गई है, लाल से काली शक्ल कैसे थोड़ी हो गई थी इसकी, बट कोई बात नहीं, वीडियो बनाते हुए इतना चलता ही है। फिर ये मैं दो ब्रेड स्लाइसेस ले रही हूँ इसके लिए। अगर आप लोग चाहें तो आप लोग तीन भी ले सकते हैं और अगर बहुत दिल चाहे तो चार भी ले सकते हैं, ये इंटायरली ऑप्शनल है। फिर उसके बाद जो है वो खीरों के स्लाइसेस काट लिए गए थे। खीरे के स्लाइसेस काटने के बाद इसको आ, जो है वो ब्रेड के ऊपर लगाएंगे। पहले केचप की एक लेयर लगा लें, उसके बाद आप ये जो भी वेजिटेबल्स लगाना चाहते हैं उसकी एक लेयर लगा लें। और इसमें मैंने यूज़ किए हैं खीरे और टमाटर। प्याज बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, ना चाहें तो बिल्कुल नहीं डालें। प्याज के रिंग्स को भी आप डाल सकते हैं। ठीक हो गया। मेरा दिल नहीं कर रहा था और मैं इसको फ्राई किए बगैर इस्तेमाल करना चाह रही थी, तो मैंने इसको बिल्कुल फ्राई किए बगैर ही मसालेदार और स्पाइसी स्पाइसी रखा और इसके ऊपर जो है वो पेस्ट इसके ऊपर जो है वो भरना शुरू कर दिया। अभी आप देख सकते हो कि मेरे को तीन से चार फिलेट्स लगे हैं इसके ऊपर, लेकिन यकीन माने खाने के बाद लग गया था पता कि वो किस कदर लजीज थे। एक एक बाइट में जो है वो जायका आ रहा था इसका। It was so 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 delicious. अच्छा जी, अब ये इसके ऊपर हम बड़े एहतियात से रखते चले जाएंगे और जब ये भर जाए तो एक दूसरा स्लाइस ले लेंगे और इसके ऊपर इसको कवर कर लेंगे। दूसरे स्लाइस के ऊपर ज़रूरी नहीं है कि आप केचप लगाएं, अगर आप लगाना चाहते हैं और केचप लवर हैं तो शौक से लगाएं, और अगर नहीं लगाते हैं तो आप मायोनीज़ यूज़ कर सकते हैं। कुछ लोग जो हैं वो दही की चटनी यूज़ करते हैं, दही पुदीने की बनी हुई चटनी, और इसके अलावा एक और ऑप्शन होती है कि खाली पुदीने की चटनी लगा लें। तो मैंने यहाँ पे मायोनीज़ लगाई है, लेकिन बहुत थोड़ी तादाद में, क्योंकि बहुत ज़्यादा सोसी और मैं नहीं खा पाती हूँ। तो मैंने इस तरह का सैंडविच खा बनाया है कि काफ़ी देर बाद भी खाऊं तो सही लगे, लेकिन खा मैंने झटपट लिया था। ओके, अब इसकी कटिंग का मरहला शुरू होता है, लेकिन उससे पहले मैंने सोचा कि ज़रा इसकी थोड़ी सी जो है ना वो वीडियो बना के दिखाऊं कि लग कैसा रहा है, क्योंकि ये मुझे बहुत प्यारा लग रहा था। और वीडियो उसकी एज सच बनी नहीं है इतनी अच्छी, लेकिन ये बहुत ही खूबसूरत था। अच्छा, उसके बाद आपने क्या करना है, इसकी कटिंग जैसे आप करना चाहें कर सकते हैं। मैंने की है जी diagonal cutting. Diagonal cutting is like कि बंदूक बन जाती है उसमें, वो बच्चों वाली एक आदत रह गई अंदर ही कि <laughs> बंदूक वाली खानी है। सो ये देखें जी, ये बंदूक वाली बन चुकी है। और फिर इसकी ये प्रेजेंटेशन विद द चाय जो है वो मैंने इंजॉय की है। सो ये आप लोगों के साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी था मेरे लिए। और कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कैसी लगी। और please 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 channel को फॉलो कर लें जिस जिसने अब तक फॉलो नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, कमेंट कर दें, लाइक कर दें। Thank you. It's me signing off from Chaar Deewari. अल्लाह हाफ़िज़।